Hello my dear students, आज हम लोग बात करने वाले smallest and largest part of the body, जो कि ह्यूमन एनाटॉमी एंड फिजियोलॉजी का पार्ट है और ये एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से भी बहुत इंपॉर्टेंट है। तो देखा जाए कौन कौन से क्वेश्चन इस पे बन सकते हैं, उन्हीं को हम लोग डिस्कस करेंगे। तो आइए देखते हैं। इसमें पहला ही question, what is the largest bone in human body? तो सबको पता है फीमर, जो कि थाई में होता है, जांग में। दूसरा, what is the smallest bone in human body? तो ये देखिए स्टेपीज है, जो कि ईयर में, मिडिल ईयर में पाया जाता है, जो कि मेलियस, इंकस और स्टेपीज की बात करते हैं। तो स्टेपीज जो है सबसे स्मॉलेस्ट बोन ह्यूमन बॉडी की होती है। Largest cell in human body, तो लार्जेस्ट सेल की बात करें ह्यूमन बॉडी का तो वो ओवम है, जो कि फीमेल गैमीट्स है, तो ये सबसे लार्जेस्ट सेल होता है। Smallest cell in human body, सबसे छोटा सेल क्या है, वो स्पर्म है, मेल गैमीट्स, ठीक है। तो ह्यूमन बॉडी में largest cell ovum female gametes में आ गया, स्मॉलेस्ट स्पर्म मेल गैमीट्स में, और smallest unit of human body, सबसे छोटा सेल इकाई क्या है, ये हम सबको पता है, उसको हम लोग क्या बोलते हैं, सेल। नेक्स्ट देखा जाए क्या है, largest organ of human body, ठीक। अब ये largest organ of human body skin, लेकिन यहाँ पे एक चीज और छूट गया, एक्सटर्नल और इंटरनल, ये क्लासीफाई करना पड़ेगा कि अगर हम लोग इंटरनल कहेंगे तो वर्ड यहाँ पे चेंज हो जाएगा। ये स्किन क्या एक्सटर्नल है, ये बाहरी का सबसे Largest ऑर्गन पार्ट है। Largest internal organ of the human body, अभी क्या था, एक्सटर्नल था, लेकिन अगर इंटरनल की बात करें इनसाइड में तो क्या आ जाएगा, लीवर आ जाएगा, ठीक। Largest endocrine gland of the human body, मैंने एंडोक्राइन में सबसे बड़ा ग्लैंड कौन सा है, वो थायराइड ग्लैंड होता है, जो गले में पाई जाती है। Smallest endocrine gland of human body वो क्या होगा, पीनियल ग्लैंड होगा। इसी तरह से देखें hardest material in the human body, सबसे कठोर मटेरियल क्या होता है, तो हम सब लोग को पता है दांत में जो इनेमल होता है, टूथ में जो इनेमल होता है, ये सबसे हार्डेस्ट मटेरियल होता है। इसी तरह से नेक्स्ट देखा जाए longest cranial nerve in the human body, cranial nerve की बात की जा रही है तो सबसे लॉन्गेस्ट क्रेनियल नर्व होता है वेगस नर्व, जो कि दसवीं क्रेनियल नर्व है आपकी। इसी तरह से longest nerve in the human body, cranial की बात की गई, जब क्रेनियल की बात करेंगे तो वेगस होगा, और जब बॉडी की बात करेंगे longest nerve in the body तो होगी सियाटिक नर्व, ठीक। Smallest cranial nerve in the human body, तो सबसे छोटी क्रेनियल नर्व ट्रॉक्लियर नर्व होती है, जो कि चौथी क्रेनियल नर्व है। तो इनमें कंफ्यूज नहीं होना है, अगर क्रेनियल की बात करेगा तो लॉन्गेस्ट हमारा होगा वेगस, और अगर ह्यूमन बॉडी की बात करेंगे तो होगा सियाटिक, ठीक है। इसी तरह से नेक्स्ट आएगा largest muscle of the human body, तो हम सब लोगों को पता है ग्लूटियस मैक्सिमम मैक्सिमस, जो कि बटक मसल्स होती हैं, तो ये सबसे लार्जेस्ट मसल्स होती हैं। और इसी तरह से बात करें smallest muscle of the human body, तो वो होगा स्टेपी स्टेपिडस मसल्स, जो कोई स्टेपीज, वहां पे स्टेपिडस मसल्स, ये सबसे छोटी मसल्स होती है।
नेक्स्ट है largest arteries in the human body. तो हम सब लोग को पता आर्टरीज क्या करती है, प्योर ब्लड कैरी करती है। तो सबसे बड़ी आर्टरी क्या होगी, वो होगा एओर्टा। और स्मॉलेस्ट आर्टरी क्या होगा, आर्टियोल्स। तो आर्टरीज सबसे लार्जेस्ट में एरोटा और सबसे स्मॉलेस्ट में आर्टियोल्स। इसी तरह से हम लोग बात करेंगे largest salivary gland in the human body. सबसे बड़ी सलाइवरी ग्लैंड कौन सी है, तो देखें पैरोटिड ग्लैंड होगी। इसी तरह से smallest salivary gland in the human body वो क्या होगा, सबलिंगुअल ग्लैंड्स होंगी। इसी तरह से देखें largest vein in the human body vena cava. तो आर्टरी पूछेगा तो आपको एओर्टा बताना है और वेन पूछेगा तो वेना कावा बताना है, ठीक। इसी तरह से smallest vein in human body venules होगा, जैसे आर्टरीज में आर्ट्रियोल्स था। Largest joint in human body, सबसे बड़ा ज्वाइंट कौन होगा, तो नी ज्वाइंट सबसे बड़ा होता है, घुटने का ज्वाइंट सबसे बड़ा ज्वाइंट होता है। Smallest joint in the human body, सबसे स्मॉलेस्ट कहाँ पे होगा, तो इनक्यूडो स्टेपीडियल ज्वाइंट जो कि इंकस और स्टेपीज के बीच में पाया जाता है। तो स्मॉलेस्ट बोन स्टेपीज हो गया, वहीं पे स्मॉलेस्ट मसल्स भी पाई गई और उसी ईयर में सबसे स्मॉलेस्ट ज्वाइंट भी पाया गया। Largest cell organelle in the human body, human body में सबसे लार्जेस्ट सेल ऑर्गेनेल्स क्या होता है, वो होता है न्यूक्लियस, ठीक। नेक्स्ट आया देखा largest vertebrae in the human body, lumbar सबसे लार्जेस्ट वर्टिब्री होता है। और सबसे स्मॉलेस्ट देखें तो सर्वाइकल जो वर्टिब्री है ये सबसे smallest vertebrae in the human body. इसी तरह से नेक्स्ट देखा जाए तो largest chamber of the heart, heart का सबसे बड़ा चैम्बर क्या है, लेफ्ट वेंट्रिकल। ये बहुत इंपॉर्टेंट है, लेफ्ट वेंट्रिकल सबसे लार्जेस्ट चैम्बर होता है इन हार्ट में। और स्मॉलेस्ट चैम्बर की बात करें of heart in human body तो होगा लेफ्ट आर्ट्रियम। तो वेंट्रिकल सबसे बड़ा चैम्बर होता है और आर्ट्रियम सबसे छोटा चैम्बर होता है। Which is the largest exocrine gland in the human body? Exocrine, endocrine अलग था थायराइड, लेकिन अगर एक्सोक्राइन ग्लैंड की बात करें तो उसको हम लोग बोलेंगे लीवर। क्या बोलेंगे? लीवर, ठीक है। तो ये चीज थी आपकी ह्यूमन बॉडी के लार्जेस्ट एंड स्मॉलेस्ट पार्ट क्या, और ये एग्जामिनेशन में एक आध क्वेश्चन इससे आ ही जाते हैं जिसको आप यहां से लर्न करके आसानी से वहां पे क्वेश्चंस को सॉल्व कर सकते हैं। Thank you.